दूस्तू, स्वाय थे आप सभी का आज हम आपको एक ऐसी बात के बारे में बताने जा रहे हैं जिसको साइध आपने बड़ी मुश्किल से सोचाई होगा जिस धर्ती पर हम इस समय में हैं वे अपनी धूर्थी से 1670 किलोमेटर प्रती घंटे की रवतार से घूम रहे हैं क्या हो अगर इस धर्ती घूमना एक दम से बन करते तो बस इसके बारे में जानने के लिए आप से भी से रिक्वेस्ट की वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहे हैं लंडन की विग्यानिक माइकल स्टीविस ने इसी स्वाल का जवाब ढूनने की कोशिश की है जिससे जुड़ा एक फीडियो नोंने अपने यूट्यूब चैनल पर भी शेयर किया स्टीविस की मताबिक पिर्थवी अगर एक दम से घुमना बन कर देगी तो इसके एकमस में बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा एयर 1670 किलो मिटर की रफ़तार से चलने लगेगी जिससे लागों लोगों की खोफनाक तरह से मौत हो जाएगी ये तुफानी हवार रास्ते में आने वाली हर चीजों को नश्ट करते चलेगी और हम इंसान भी एक दूसरे इंसान से गोली के रफ़तार में टकराएंगे और वातरन कुछ ऐसा हुआ जैसे प्रमानु विस्फोट के बाद आस्वास में धूरे का गुबारा बन जाता है ये हवा बड़े पैमाने पर आगे और भूमी के कटावने कारण चलने लगेगी इसके साथ ही पिर्थिवी पर मैगनेट एरिया एकदम से खतम हो जाएगा जिसके बदर सबी धातुएं हवा में उड़ने लगेगी पिर्थिवी पूरी तरह से गोल हो जाएगी वातावरन में पिर्थिवी का अकारण ओरेज कलर का दिखने लगेगा और पिर्थिवी का गुम्णापन होते ही समुंदर का पानी अपनी जंगा से हिल कर और आसपास के एरिया में चला जाएगा जिसके बिदर से भोती जादा मात्रा में सारी जंगा बार की स्थिति उत्पन हो जाएगी और हवा की प्रेशर के कारण सभी फिल्डिंग अपनी जंगा से गड़ जाएगी और पूरी पिर्थवी धीरी धीरी करके नश्ट हो जाएगी दोस्त आज कातोगे मारा पूरा निची कमेंड करके बताएगे कि आप सभी वीडियो कैसे लिग अगर आपको वीडियो चलगी तो लाइक करते न और हाँ अगर आप हमारी चल्म पे नए हो तो चैनल को सब्स्ट्राइब करना मत पूलना और चाहते हो आपको बताना चाहते है अगर ऐसी कटना होई तो इसका परेडाम इससे भी बहा नक होगा और हाँ मिलते नेक्स्ट वीडियो